नमस्कार दोस्तों, अगर उत्तर प्रदेश की राजनीति की हम बात करते हैं तो BJP की तो बात होती ही है, जिसकी वहाँ पर सरकार है, योगी जी की बात होती है। लेकिन विपक्षी दलों की अगर बात करें तो samajwadiparty और Akhilesh Yadav सबसे प्रोमिनेंट नाम है, सबसे प्रमुख नाम है, इनका अवश्य जिक्र होता है। और अब चूँकि लोकसभा चुनाव चल रहे हैं और लोकसभा चुनाव सात फेजेस में होने हैं और उत्तर प्रदेश में हर फेज में ही कुछ सीटों पर चुनाव है, तो उत्तर प्रदेश पर लगातार वीडियो बनाने का सिलसिला हमारा इस चैनल पर निश्चित रूप से चलता ही रहेगा। Akhilesh Yadav की बात करते हैं। उत्तर प्रदेश में ऐसा नजर आ रहा है, जो घटनाक्रम पिछले कुछ दिनों में हुआ है, कि उत्तर प्रदेश का जो चुनाव है वो एक तरफा हो गया है। samajwadiparty जो प्रमुख विपक्षी पार्टी है, कभी किसी का टिकट काट दे रही है, कभी कहीं से शिवपाल यादव को उतार देती है, कभी अक्षय यादव को टिकट दे दिया जाता है, कहीं मेरठ से भानु प्रताप को टिकट दे दिया जाता है, कहीं किसी का टिकट काट दिया जाता है। तो इस तरह का सीन चल रहा है। कुछ टिकट बिजनौर से टिकट बदल दिया गया, एससी को, अ, सामान्य सीट पर टिकट दे दिया गया। इस तरह की गलतियाँ हो रही हैं जिस कोई प्लानिंग नहीं है। ऐसा नजर आ रहा है कि उत्तर प्रदेश में कम से कम लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए Akhilesh Yadav और samajwadiparty के पास कोई प्लान नहीं था। योगी और Modi की जोड़ी के सामने Akhilesh Yadav बिल्कुल पस्त नजर आ रहे हैं, खुद चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं। पिछली बार आजमगढ़ से लड़े थे, जीत गए थे। पत्नी इनकी कन्नौज से लड़ी थी, हार गई थी। पत्नी तो खैर मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद जब मैनपुरी का उपचुनाव हुआ वहां से फिर सांसद बन गई। Akhilesh Yadav को लगा कि 2022 में मुख्यमंत्री बनने के चांसेस हैं, योगी जी तो तुक्के से बन गए थे, इस बार samajwadiparty की सरकार आएगी। जयंत चौधरी भी उनके साथ जुड़ गए, ओम प्रकाश राजभर भी जुड़ गए, स्वामी प्रसाद मौर्य भी भाग कर पहुँच गए, दारा सिंह चौहान पहुँच गए, धर्म सिंह सैनी पहुँच गए, पूरी भीड़ मच गई। लेकिन उसके बावजूद भी BJP प्रचंड बहुमत के साथ जीत कर आई, योगी फिर से चीफ मिनिस्टर बने। अब Akhilesh Yadav एक साधारण से एमएलए हैं करहल सीट के। अब Akhilesh Yadav के सामने चैलेंज क्या है? सबसे बड़ा चैलेंज क्या है? चैलेंज ये है कि आजमगढ़ और कन्नौज जो इनके पारिवारिक सीटें हैं, इन दोनों से ही इनके चर्चा थी कि Akhilesh Yadav चुनाव लड़ेंगे।
आजमगढ़ से इन्होंने धर्मेंद्र यादव को टिकट दे दिया अपने भाई को। धर्मेंद्र यादव पिछला भी चुनाव लड़े थे आजमगढ़ से, जब अखिलेश ने सीट छोड़ी थी वहां से उपचुनाव हुआ था और वहां से जो निरहुआ थे भोजपुरी फिल्म स्टार, उनसे वो हार गए थे। लोगों ने कहा था Akhilesh Yadav ने हरवाया क्योंकि प्रचार करने के लिए नहीं गए भाई की। और वैसे भी बसपा ने एक मुस्लिम कैंडिडेट वहां पर उतार दिया था गुड्डू को, और मुस्लिम कैंडिडेट की वजह से मुसलमान वोट कट गए, बट गए और BJP जीत गई। लेकिन इस बार गुड्डू को भी अपनी तरफ मिला लिया Akhilesh Yadav ने। इसके बावजूद भी आजमगढ़ से चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं जुटा पाए। अब चर्चा यह है कि कन्नौज से इन्हें लड़ाया जा सकता है। अभी चर्चा यह भी आई थी कि रामपुर से, जहां पर नामांकन 27 मार्च को भर लिए गए, पर्चे भर लिए गए, वहां पर इनकी चर्चा आई। Akhilesh Yadav को कहा जेल में बंद आजम खान के आप चुनाव लड़ लो। इन्होंने कहा कि नहीं भाई मैं नहीं लड़ता, मैं नहीं लड़ता। रामपुर से इन्हें लग रहा है कि हार जाएंगे। रामपुर से विधानसभा और लोकसभा दोनों बाईपोल में BJP ने यहां जीत हासिल की थी। तो कन्नौज से अब चर्चा यह है कि तेज प्रताप यादव को लड़ा सकते हैं अपने चचेरे भाई को। मैं आपको बता दूं कि तेज प्रताप यादव जो हैं, इनके बड़े भाई हुआ करते थे रतन सिंह मुलायम सिंह यादव के, उनके पोते हैं और लालू प्रसाद यादव के दामाद हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। उनका चर्चा चल रही है, उनको टिकट लड़ाया जाए। रामपुर से भी तेज प्रताप के नाम की चर्चा चली थी। और रामपुर में तो अंत में पता ही है कि वो जो मौलाना नदवी साहब हैं, जो पार्लियामेंट वाली जो संसद है उसके मौलाना साहब, उनको रामपुर से आजम खान ने अंत में टिकट दिलवा दिया कि साहब मेरे अलावा कोई दूसरा मुसलमान यहाँ पर टिक ना पाए, तो ऐसे मुसलमान को टिकट दिलवा दिया। खैर, आजम खां के चेले आसिम रजा ने भी यहां से पर्चा भर दिया था, उनका कल पर्चा कैंसिल हो गया। तो इस तरीके से मौलाना नदवी साहब यहां से सपा के प्रत्याशी हो गए तो रामपुर से। लेकिन कन्नौज सीट अभी बचती है। कन्नौज में 25 अप्रैल तक नामांकन की डेट है, यानी कि अभी लगभग एक महीना बचता है। आज हम 29 मार्च में बात कर रहे हैं और मतदान यहां 13 मई को होगा। बड़ा समय है, लंबा समय है। कन्नौज की सीट बड़ी चैलेंजिंग है यादव फैमिली के लिए, यादव बहुल इलाका है। चर्चा ये थी, अभी कल परसों यहां पर मैं किसी से सुन रहा था कि बिधुना विधानसभा सीट, विधानसभा सीट की samajwadiparty के एमएलए हैं रेखा वर्मा, उनको चुनाव यहां लड़ाया जाएगा, क्योंकि तीन चार ऐसी विधानसभा सीट हैं कन्नौज लोकसभा सीट की जहां पर लोध जाति बहुल है और रेखा वर्मा लोध जाति से आती हैं। और इन्हें लग रहा है कि Akhilesh Yadav को अगर यादवों के साथ लोध भी मिल जाए, मुस्लिम भी मिल जाए, तो कन्नौज सीट जीती जा सकती है। क्योंकि कन्नौज बड़ी चैलेंज में इसलिए फंस गई कि पिछली बार इन्होंने डिंपल यादव को यहां से चुनाव लड़ाया और डिंपल यादव को BJP के सुब्रत पाठक ने बारह हजार तीन सौ तिरपन के थिन से मार्जिन से हरा दिया।
और अखिलेश को एक और भी बड़ा डर लग रहा है कि पिछली बार तो बसपा भी साथ थी, गठबंधन था 2019 में, फिर भी डिंपल हार गई थी और इस बार तो बसपा अपना कैंडिडेट अलग उतार रही है, तो फिर जीतने के चांसेस कम बनते हैं। हो सकता है कि वो मुस्लिम को ही टिकट दें और मुस्लिम अगर सामने आता है बसपा से तो फिर इनकी हालत खराब होनी तय है। इस बार जीतेंगे कैसे? तो इनके मन में डर समा गया है और उनका जो ये डर है वही डर इनको लोकसभा चुनाव लड़ने से इस बार रोक रहा है। वैसे मैं आपको बता दूँ कि कन्नौज लोकसभा सीट बिल्कुल मुलायम सिंह यादव की सीट रही है फैमिली की लंबे समय से। 1999 में मुलायम सिंह यादव यहाँ सांसद थे, फिर यहाँ से मुलायम सिंह यादव चीफ मिनिस्टर बन गए उत्तर प्रदेश के, तो 2000 में यहाँ उनकी सीट खाली हुई तो यहाँ पर बाईपोल हुआ। उस बाईपोल में Akhilesh Yadav सांसद बन गए, फिर 2004 में भी रहे और 2009 में भी जो जनरल इलेक्शन हुए Akhilesh Yadav यहाँ से रहे। तो 2012 में जब फिर से samajwadiparty की सरकार बनी उत्तर प्रदेश में, तो Akhilesh Yadav को चीफ मिनिस्टर बना दिया मुलायम सिंह यादव ने, फिर ये सीट खाली हो गई। वहां पर एक बाईपोल हुआ 2012 का, उसमें डिंपल यादव यहां से जीत गई और 2014 में यहां से डिंपल यादव दोबारा सांसद बन गई। लेकिन 2019 में सीन बदल गया, क्योंकि आप जानते हैं कि 2012 में तो अपनी पत्नी को उपचुनाव में जितवा दिया Akhilesh Yadav ने, 2014 में भी जीत गई है, लेकिन 2019 में BJP ने पासा पलट दिया और ऐसा समीकरण बनाया कि यहां से यादव फैमिली जीत ही ना सके। तो अब एक बहुत बड़ा चैलेंज खड़ा हो गया है। चैलेंज ये खड़ा हो गया है कि ये जो अपने परिवार की सीटें हैं, आजमगढ़, एटा, मैनपुरी, कन्नौज, इन सब सीटों को अपने परिवार के पास बरकरार रखना, किसी तरह बचाना, सरवाइव कर पाना Akhilesh Yadav के लिए बड़ा मुश्किल काम साबित हो रहा है। अपने सारे भाई बंधुओं को टिकट दे चुके हैं, वहां शिवपाल यादव को दिए दे दिया है और पहले तो अक्षय यादव को दिया था, फिर टिकट उनका बदल दिया गया, शिवपाल यादव को दे दिया गया फिरोजाबाद से। तो ऐसा क्यों कर रहे हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा है, क्यों टिकट इस तरीके से बदले जा रहे हैं। samajwadiparty क्लूलेस है, samajwadiparty को यह समझ में नहीं आ रहा है कि इस बार कैसे अपना सरवाइव किया जाए। और Akhilesh Yadav का एक ही लक्ष्य है, 2022 नहीं, वो 2024 नहीं, 2027 का विधानसभा चुनाव, क्योंकि उन्हें उसके लिए अपना ग्राउंड तैयार करना है। और अगर उससे पहले इस तरह के झटके अगर उन्हें लोकसभा चुनाव में लगते हैं, और जैसी कि इस बार चांसेस बन रहे हैं कि शायद samajwadiparty का लोकसभा चुनाव में खाता भी ना खुले, तो बड़ी मुश्किल होने वाली है Akhilesh Yadav के सामने। देखते हैं, अभी तो समय है। कन्नौज का जो नामांकन का काम है वो 25 अप्रैल तक होना है, अभी एक महीना है। हो सकता है कि कुछ साहस जुटा लें Akhilesh Yadav, परिवार के लोग कुछ हिम्मत दे दें, या फिर तेज प्रताप को यहाँ पर बलि का बकरा बना दिया जाए।
इस पर हमारी नज़र लगातार बनी रहेगी। उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव को लेकर जो गतिविधियां चल रही हैं उसे लेकर हमारे वीडियोज इस चैनल पर लगातार आए हैं और ये जो पॉलिटिकल पॉइंट का हमारा शो है, इसमें हम देश के सभी राज्यों की राजनीति को और नेशनल पॉलिटिक्स को भी डिस्कस करते रहते हैं। तो इस चैनल को आप अवश्य सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ हम जो है अपना जो नेशनल चैनल है हर्ष की बात लाइव, उस पर भी देश भर की राजनीति को लगातार डिस्कस करते हैं, आप उसे भी सब्सक्राइब कर लें। आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।